नवस्कार मैं मुख प्रवेंड को उता हूं दोस्तों विश्लेशन करेंगे उन पांच मुद्दों का जो प्रमुक्ता से उठाये जा सकते हैं आने वाले संससत्र में नई सरकार बनने के बाद पहले संससत्र में विपक्ष जिन पांच मुद्दों को उठाएगा वो मोधी सरकार की टेंशन बढ़ाने वाले हैं और पियम मोधी के लिए टेंशन की बात ये है कि विपक्षी दल जिन मुद्दो को उठाएंगे उनमें कई ऐसे मुद्दे हैं जिन में बिजेपी के सहियोगी दल, NDA के पार्टर भी विपक्षी हां में हां मिला सकते हैं ऐसे में मोधी सरकार क्या जुकने को तयार हो सकती है बारी-बारी से पांचों मुद्दो का विश्टेशन करते हैं पहला मुद्दा है भारते नयाय सहीता का भारते नयाय सहीता इंडियन पैनल कोड की जगह एक जुलाई से देश भर में लागू हो जाएगी लेकिन पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर जी ने संसत सत्र से पहले इस पर सवाल उठा दिये है और पियम मोदी के नाम एक चिट्थी लिखी है ममता बनर जी ने और इस चिट्थी में क्या सवाल उठाया है ममता बनर जी ने ममता बनर जी ने कहा है कि एक जुलाई से इन कानून को लागू ना किया जाए और क्यों ये सवाल उठा रही है उन तीन कानुनों पर चिंता जताई है मम्ता बनाजी ने भारते नयाय सहिता, भारते नागरिक सुरक्षा सहिता और भारती साक्ष अधिनियम 2023 ये तीन कानुन ससद में पारित किये गए थे 2023 में और उस वक्त जो है ससद के बहुत सारे सदस्यों को निलंबित कर दिया गया था और इसी को आधार बनाकर मम्ता अपनी चिट्टी में पीम मोधी को कहती है कि मैं अब आपके कारेले से आगरा करती हूँ कि कम से कम कारेयन्मन की तारिक को आगे बढ़ाने पर विचार करें इसके दो कारण है नैतिक और वेभारिक और आगे मम्ता बनाजी लिखती है कि एक तरफा और बिना किसी बहस के पारित कर दिया था लोकसबा के लगबक सो सदस्यों को निलिम्बित कर दिया गया था और दोनों सद्दों के कुल 146 सांसदों को संसद से बाहर निकाल दिया गया था अब इसकी समिक्षा होनी चाहिए तो मम्ता बनाजी मांग कर रही है कि दागू करने से पहले आने वाले संसद सत्र में इस मुद्दे पर एक बारिफे संसद में बहस की जानी चाहिए विपक्षी सांसदों को सुना जाना चाहिए तमाम राज्यों के जो सांसद हैं उनके विचार को सुनकर कुछ समिक्षा होनी चाहिए कुछ सुधार होना चाहि भारते न्याय सहिता में ये मांग करती है मम्तवरणर जी तो पहला मुद्दा हो गया भारते न्याय सहिता दूसरा मुद्दा प्रमुक्ता से उठाये जा सकता है अगनी वीर का और पी मोदी के लिए टेंशन की बात यह है कि बीजेपी के सहीोगी दल्बी इस मांग को उठा कि अगनी वीर पर पुनर विचार किया जाए आपको याद होगा कि केसी त्यागी का एक बयान आया था कि अगनी वीर यूजना पर विचार की जरूरत और उसके बाद खबर ये भी सामने आए थी कि मोदी सरकार इस पर विचार कर भी रही है। 70% अगनी वीरों को 27 नोक्री जादा सेलरी और 7 साल का कारेकाल इन सब मुद्दों पर विचार किया जा रहा है कि ऐसा बदलाव कर सकती है मोदी सरकार क्योंकि सहयोगी दल भी अब मुद्दा उठाने लगे हैं लोकसवा चुराव में भी इस मुद्दे का भारी नुकसान हुआ है ऐसा कई नेताओं का मानना है इसलिए अगनी वीर योजना का मुद्दा भी ससद में गून सकता है दिपेंदर हुड़ा ने बकायदा इस पर प्रेस कोंफरेंस की थी और कहा था कि हम 7 साल की नोक्री के लिए भी एगरे नहीं करते हम चाहते हैं कि पुराना जो भरती का सिस्टम है वही दोबारा से लाग गांदी ने प्रेस कोंफरेंस की थी चुनाव के नतीजों के बाद प्रेस कोंफरेंस की थी कि जिस तरह एग्जिट पोल दिखाए गए और मार्केट एग्जिट पोल के बाद एक दम से उपर गई और उसके बाद चुनाव के नतीजे आये तो मार्केट धराशाई हो गई लाको करोड रुपे डूब गए निवेशकों की, आम आदमी जिसे शेर मार्केट की समझ नहीं थी, इस सारे खेल की समझ नहीं थी, वो इसमें मारा गया और बहुत सारे लोग पैसा कमा गए, तो इस एक्जिट पोल को घोटाला बताते वे, मिली भकत बताते वे, राहुल गा गांदी ने मीडिया चेनलो, सर्वे एजेंसी और सतधारी नेताओं पर सवाल उठाये थी, राहुल गांदी ने आरोप लगाया था कि पूरे नेक्सेस ने मिलकर लाको करोड का घोटाला किया है, ये देखना दिल्चस्प होगा कि जो शेर मार्केट घोटाले वाली बात है उसको लेकर गांदी ने जो जेपीसी की मांग की थी, अगर मोधी सरकार नहीं मानती है तो क्या संसर सत्र की कारवाई लगाता ठप होती रहेगी, अक्सर ऐसा देखा गया है कि सरकार ऐसी मांगे नहीं मानती है, लेकिन अब की बार विपक्ष मजबूत है, तो क्या मोधी सर आप देखने को मिल सकता है जैसा पिछले कई संससत्र में हुआ है जिसकी वज़े से कई सांसदों को सस्पेंट भी किया गया है हाला कि अब की बार विपक्षी दलों का मानना है कि विपक्ष मजबूत है तो शायद मोधी सरकार ऐसी हिम्मत ना दिखा पाए और इसमें स्पीकर का रोल भी हो सकता है विपक्ष के नेता मान करे हैं कि बिजेपी का स्पीकर नहीं होना चाहिए टीडीपी या फिर एंडिये का किसी और दल का स्पीकर होना चाहिए ताकि स्पीकर एक तरफा करवाई ना कर सके नितीश कुमार की पार्टी में और चंदरबाबू नाइडू की पार्टी में कई नेताओं के साथ विपक्षी दलों की भी अच्छी खासी दोस्ती है तो ऐसे में अगर टीडीपी का स्पीकर बनता है तो शायद विपक्षी सालसदों के साथ उतना बुरा वैभार नहीं किया जाएगा जितना पिछले सत्र में किया गया था इसलिए विपक्षी दल ये भी कहते हैं कि अगर बीजेपी का ही स्पीकर बनाय जाता है तो विपक्ष अपना उमिद्वार उतारने पर भी विचार कर सकता है बले हार जाए लेकिन सांकेतिक रूप से विरोज जरूर किया जाएगा ऐसा भी हो सकता है ऐसे में पीएम मोदी ने विपक्षी दलो को मनाने की जिम्मेदारी राजनास सिंग को दी है लेकिन देखना ये दिर्चस्प रहेगा कि स्पीकर किसको बनाय जाता है क्या टीडीपी का स्पीकर बनता है या बीजेपी का बनता है दोस्तो चोथा मुद्दा जो संसद में सबसे जादा गुन सकता है वो है पेपर लीग का तमाम दल ऐलान कर चुके हैं कि संसद में इस मुद्दे को उठाएंगे राहुल गांदी ने बकायदा चात्रों से मुलाकात की है और ये भी काया है कि संसद में इसको पूरे तरीके से उठाए जाएगा पुर्जोर तरीके से उठाए जाएगा पेपर लीग के मामले में नीट के पेपर लीग पर पहले से ही बवाल था यूजिसी नैट की परिक्षा भी रद कर दी गई और लाकों चात्रों के भविशे के साथ खिनवार किया जा रहा है और सरकार भी इस मामले में बैक फूट पर है धर्मेंद प्रधान इस मुद्दे पर गलती मान चुके है हाला कि सरकार अपनी तरब से ये तर्क दे सकती है कि नहया कानून देश भर में लागू हो गया है पेपर लीक के मामले में अब दस साल की सजा और एक करोड के जुर्माने का प्रावधान कर दिया गया है तो ये सरकार अपने डिफेंस में कह सकती है लेकिन विपक्षी दल इस मुद्दे को प्रमुकता से उठाएंगे और सरकार से सवाल पूछे जाएंगे दोसो इसके अलावा पांचवा मुद्दा हो सकता है संसद में जो मूर्तियों को शिफ्ट किया गया है आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले मात्मा गांधी अम्बेडकर सहीत कई मूर्तियों को एक जगे शिफ्ट कर दिया गया संसद के प्रांगण से हटा कर एक कोने में रख दिया गया है और इसको प्रेणा स्थल का नाम दिया गया है संसद में ये परिपाटी रही है कि तमाम मुद्दों पर विपक्ष के संसद गांधी मूर्ति के सामने प्रोटेस्ट करते थे वो प्रांगण में थी अब कोने में शिफ्ट कर दिया गया है तो क्या सरकार की ये मन्शाह है कि गांधी मूर्ति के सामने विपक्ष के सांसद प्रोटेस्ट ना कर सके इसी बात को विपक्षी नेता उठा रहे हैं कि आखिरकार महत्मा गांदी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मूर्ती को कोने में क्यों लगा दिया गया हाला कि लोकसबाद देक्ष ओम बिर्ला का बयान सामने आया था कि उसको प्रेणा स्थल का नाम दिया गया है ताकि जो लोग आये संसद में वो एक साथ इन मूर्तियों को देख सके विपक्ष इस मामले में आरोप लगा रहा है कि गांदी मूर्ति वाले प्रोटेस्ट को कमतर करने के लिए इस तरह का कदम उठाया गया है और इस मुद्दे को भी संसद में उठाया जा सकता है तो ये पांच मुद्दे हैं जिनने लेकर बीजेपी के सहयोगी दल भी विपक्ष की हां में हां मिला सकते हैं दोस्तों ये पांच मुद्दे हैं जिनने लेकर विपक्ष मोधी सरकार को कड़गरे में खड़ा कर सकता है आप आने वाले संसत्र को लेकर क्या सोचते हैं जिसके बारे विपक्षिदल कहते हैं कि बड़ा इंटरस्टिंग होने वाला है और PM मोदी अब की बार वो डायलोग नहीं मार पाएंगे कि एक अकेला सब पर भारी है अब की बार PM मोदी संसत्र में NDA जिन्दाबाद बोलते वे दिखाए देंगे अपनी तारिफ करने की बजाए NDA की तारिफ ज्यादा सुनने को में सकती है आप आने वाले संसत्र को लेकर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स पर पिराय जरूर दें अगर आप हमारी पत्रकारता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के जरिए आर्तिक से योग भी दे सकते हैं इसके लावा वीडियो को लाइक करें चलको सब्सकाइब करें नमस्कार